हेलो फ्रेंड्स, आज का दौर फैशन का दौर है और इस दौर में हर व्यक्ति, फिर चाहे वो लेडीज़ हो या जेंट्स हो, हर कोई सुंदर दिखना चाहता है। वैसे तो सुंदरता का कोई पैमाना नहीं होता, पर फिर भी आजकल लोग सुंदरता को रंग के साथ जोड़ देते हैं। जी हाँ, आजकल सभी लोग गोरा दिखना चाहते हैं। हर किसी में होड़ लगी हुई है कि वो एक दूसरे से गोरे लगें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी homeopathic medicine बताऊंगा जिसे यूज़ करके आप अपनी स्किन को गोरा कर सकते हैं और बहुत ही चमकदार बना सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन बटन दबा दें ताकि आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, मैं dr anil tokas आपका अपने YouTube channel dr tokas homeopathy में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, लड़का हो या लड़की, गोरी और निखरी स्किन की चाहत हर किसी को होती है। इसी के चलते उनके दिमाग में हमेशा एक सवाल चलता रहता है कि आखिर हम ऐसा क्या करें या हम ऐसा क्या तरीका अपनाएं कि हमारी स्किन कम समय में गोरी और चमकदार हो जाए। दोस्तों, गोरा रंग सुनने में तो बहुत इजी लगता है, बट अपनी स्किन को गोरा करना उससे भी ज़्यादा मुश्किल होता है। असल में तो आजकल के लाइफस्टाइल और पोल्यूशन और धूल भरे एनवायरनमेंट में स्किन को गोरा करना तो और भी मुश्किल हो जाता है। इसके चलते आप लोग तरह तरह के तरीके अपनाते हैं। बहुत से प्रोडक्ट्स हैं, beauty प्रोडक्ट्स हैं जो कि मार्केट में मिलते हैं, बड़े लुभावने एड्स देते हैं, बताते हैं कि आप दो दिन में, चार दिन में आप अपनी स्किन को गोरा कर सकते हैं। आप उनके झांसे में आ जाते हैं और आप उन प्रोडक्ट्स को ले आते हैं, जबकि आपको पता नहीं होता कि उन प्रोडक्ट्स में कितने हार्मफुल केमिकल लगे होते हैं। और गोरा होने की चाहत में आप उन प्रोडक्ट्स को यूज़ करते ही जाते हैं, करते ही जाते हैं और फाइनली आपको कई बार उन प्रोडक्ट्स की वजह से आपको स्किन में रिएक्शन हो जाती है। गोरा होना तो छोड़ो, आपकी स्किन काली पड़नी शुरू हो जाती है। तो दोस्तों, गोरा होने के लिए ऐसे एक्सपेरिमेंट अपने फेस पर ना करें, क्योंकि आपकी स्किन, जो फेस की स्किन होती है, बहुत सेंसिटिव होती है। तो दोस्तों, ऐसे beauty प्रोडक्ट्स मार्केट से ख़रीद के ना लाएं, क्योंकि इनमें बहुत हार्मफुल केमिकल्स होते हैं जो कि आपके स्किन के लिए बहुत ही हार्मफुल है। तो निराश होने की ज़रूरत नहीं है। आज मैं आपको एक ज़बरदस्त homeopathic medicine बताऊंगा जिसको यूज़ करके आप बहुत जल्दी आपकी स्किन गोरी हो जाएगी और चमकदार हो जाएगी। दोस्तों, उस मेडिसिन का नाम है BERBERIS AQUIFOLIUM मदर टिंचर। जी हाँ दोस्तों, आप इस मेडिसिन को रेगुलर यूज़ करिए और फिर देखिए इसका कमाल। सबसे बड़ी बात, ये बहुत सस्ती आती है और ना ही इसका कोई साइड इफ़ेक्ट है, तो आप बिना किसी डर के आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं। लेने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। आप इसकी पंद्रह बूंद लीजिए, आधा कप पानी में मिला के सुबह और शाम पीजिए इसको, खाना खाने के दस पंद्रह मिनट बाद। हाँ दोस्तों, इसके अलावा आप इसको अपने फेस पर भी लगा सकते हैं।
जी हाँ, फेस पे लगाने का मैं आपको तरीका बता देता हूँ। आप एक खाली कप लीजिए, उसमें पंद्रह बूंद BERBERIS AQUIFOLIUM के डालिए और पंद्रह ही बूंद रोज़ वाटर के डालिए। रोज़ वाटर जो नॉर्मली आपको मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। इन दोनों को मिलाने के बाद आप एक कॉटन लीजिए और कॉटन को उस मेडिसिन में डिप करके आप अपने चेहरे पे जेंटली सब जगह लगा लीजिए और सो जाइए। ये सोने से पहले का है, कोई ज़रूरत नहीं है इसको हटाने की। पूरी रात अपने चेहरे पे लगे रहने दीजिए। सुबह जब आप उठें तो अपना चेहरा धो लें। और हाँ दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना, इस मेडिसिन को लगाने से पहले आप अपना चेहरा एक बार पानी से ज़रूर धोएं और अच्छे से उसको ड्राई कर लें। दोस्तों ये तो थी पहली मेडिसिन BERBERIS AQUIFOLIUM। इसको तो आपको लेना ही लेना है सुबह और शाम पीने के लिए और रात में लगाने के लिए। इसके अलावा मैं आपको दिन के लिए cream और बताता हूँ जो कि बैक्सन की हर्बल cream है, बहुत ही अच्छी और बहुत इफेक्टिव cream है। इसका नाम है सन केयर cream. बैक्सन का हर्बल प्रोडक्ट है। इसमें दोस्तों आपका हल्दी, चंदन, आपका हनी, वो सब प्रोडक्ट्स मिले हुए हैं जिसको, जो आपकी स्किन को ग्लो के लिए या गोरा करने के लिए ज़रूरत पड़ती है। आप इसको दिन में यूज़ कीजिए। जैसा आप बाहर जाते हैं तो बाहर जाते वक्त इस cream को लगा लीजिए। इस cream का एक फ़ायदा और है दोस्तों, ये आपको जो आप सूरज से direct हमको U V A, U V B किरणें जो लगती हैं स्किन पर, उनसे आपको प्रोटेक्ट कर दी है। आपकी स्किन ड्राई नहीं रहेगी, टैन नहीं होगी सीधा सन के एक्सपोजर से। तो दोस्तों ये दो मेडिसिन्स आप यूज़ करिए, BERBERIS AQUIFOLIUM mother tincture और Baksons का हर्बल प्रोडक्ट है सन केयर cream. फिर देखना आपकी स्किन कितनी जल्दी गोरी होती है और चमकदार होती है और आप कितने स्मार्ट लगते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, इंफॉर्मेटिव लगी, तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। कमेंट सेक्शन बॉक्स में मुझे कमेंट देके बताइएगा, आप अपनी राय दीजिएगा। और हाँ दोस्तों, अपने नज़दीकी लोगों में जिनको इसकी ज़रूरत है उसमें भी आप इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों मेरी वीडियो, इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो मैं चलता हूँ, मुझे दीजिए इजाज़त, फिर आता हूँ ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। धन्यवाद।